दोस्तों, पेश है महाभारत का एक और नया प्रसंग। आज की कहानी में आप देखेंगे कि कैसे पाण्डु ने खुद पुत्र न उत्पन्न करने की स्थिति में कुंती से संतान प्राप्ति के लिए दूसरे किसी श्रेष्ठ पुरुष के साथ समागम करने की याचना की और किस तरह कुंती और माद्री ने देवताओं को मंत्र से सम्मोहित कर बुलाया और उनसे समागम करके श्रेष्ठ और वीर पुत्रों को उत्पन्न किया जो पांच पांडव कहलाए। वे पाण्डु के वीर्य से न उत्पन्न होने पर भी pandu putra ही कहलाए। पाण्डु की मृत्यु कैसे हुई और पाण्डु की मृत्यु के बाद उनकी पत्नियों और पुत्रों का क्या हुआ, आइए जानते हैं। कथा शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें ताकि रोचक कहानियां आपके लिए लगातार ला सकूं। वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, साथ ही अपने कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखिए। धन्यवाद। पाण्डु का कुंती को पुत्र प्राप्ति के लिए प्रयत्न करने का आदेश। पाण्डु ने ऋषियों से पूछा, आप कहाँ जा रहे हैं? ऋषियों ने उत्तर दिया, हम ब्रह्मलोक जा रहे हैं। पाण्डु भी उनके साथ जाने के लिए उठ खड़े हुए। ऋषियों ने कहा, यह पर्वत दुर्गम है, आपकी पत्नियां यहाँ कष्ट सहन नहीं कर सकेंगी। पाण्डु ने कहा, संतानहीन के लिए स्वर्ग का दरवाजा बंद रहता है। मैं भी संतानहीन हूं, इसलिए दुखी हूं। तपस्वी मुनियों, मैं पितरों के ऋण से मुक्त नहीं हो सका हूं। इस शरीर के नाश होने पर मेरे पितरों का पतन हो जाएगा। ऋषियों ने कहा, धर्मात्मा नरेश, तुम्हें पाप रहित देवोपम संतान होने का योग है। भाग्य ने जिसे दे रखा है उसे प्रयत्न द्वारा प्राप्त करना चाहिए। आप निश्चय ही गुणवान और हर्षोत्पादक संतान प्राप्त करेंगे। मुनियों का वचन सुनकर राजा पाण्डु सोच में पड़ गए। वे जानते थे कि मृग रूपधारी मुनि के शाप से संतान उत्पन्न करने का उनका पुरुषार्थ नष्ट हो चुका है। एक दिन वे अपनी पत्नी कुंती से बोले, देवी, यह आपत्ति काल की स्थिति है। संतान उत्पन्न करने के लिए आवश्यक प्रयत्न करो। संतान ही धर्म में प्रतिष्ठा है। संतानहीन मनुष्य के यज्ञ, दान, तप और नियम पूर्ण नहीं माने जाते। आपत्ति काल में श्रेष्ठ पुरुष से संतान प्राप्त करना धर्म सम्मत है। अतः कुंती, मैं संतानोत्पादन की शक्ति से रहित होने के कारण तुम्हें दूसरे के पास भेजना चाहता हूं। तुम मुझसे भी श्रेष्ठ पुरुष के साथ समागम करके संतान प्राप्त करो।
यह सुनकर कुंती ने कहा, धर्मज्ञ, आप मुझसे ऐसी बात न कहें। मैं आपकी धर्मपत्नी हूं और केवल आप में ही अनुराग रखती हूं। आप ही मेरे गर्भ से धर्मपूर्वक पुत्र उत्पन्न करेंगे। मैं आपके सिवा किसी अन्य पुरुष से समागम नहीं कर सकती। इस पृथ्वी पर आपसे श्रेष्ठ दूसरा मनुष्य कोई नहीं है। धर्मात्मन, पूर्वकाल में राजा व्युषिताश्व हुए, जो पूर्ववंश की वृद्धि करने वाले थे। एक समय जब वे यज्ञ कर रहे थे, तब इंद्र आदि देवता उस यज्ञ में पधारे। राजा व्युषिताश्व के यज्ञ में देवता और ब्रह्मर्षि स्वयं सब कार्य कर रहे थे। राजा व्युषिताश्व ने अश्वमेध यज्ञ में चारों दिशाओं के राजाओं को जीत लिया। उनकी पत्नी भद्रा अत्यंत रूपवती और प्रिय थी। राजा व्युषिताश्व राज यक्ष्मा के शिकार हो गए और थोड़े ही समय में परलोकवासी हो गए। उनकी पत्नी भद्रा ने बहुत विलाप किया और कहा कि वह भी उनके साथ मरना चाहती है। तब आकाशवाणी हुई, भद्रे उठो और जाओ, इस समय मैं तुम्हें वर देता हूँ कि तुम ऋतु स्नाता होने पर चतुर्दशी या अष्टमी की रात में मेरे इस शव के साथ सो जाना। भद्रा देवी ने पति की आज्ञा का पालन किया और उस शव के द्वारा सात पुत्र उत्पन्न किए, जो शाल्वदेश और मद्रदेश के शासक बने। आप भी मेरे गर्भ से मानसिक संकल्प द्वारा अनेक पुत्र उत्पन्न कर सकते हैं, क्योंकि आप तपस्या और योग बल से संपन्न हैं। वैशंपायन जी कहते हैं, कुंती के यो कहने पर राजा पाण्डु ने कहा, कुंती तुम्हारा कहना ठीक है। पति अपनी पत्नी से जो बात कहे वह धर्म के अनुकूल हो या प्रतिकूल, उसे अवश्य पूर्ण करना चाहिए। विशेषतः ऐसा पति जो पुत्र की अभिलाषा रखता हो और स्वयं संतानोत्पादन की शक्ति खो चुका हो। मैं चूंकि पुत्र का मुंह देखने के लिए ललायत हूं, अतएव तुम मेरे आदेश से तपस्या में बने चढ़े हुए किसी श्रेष्ठ ब्राह्मण के साथ समागम करके गुणवान पुत्र उत्पन्न करो। तुम्हारे प्रयत्न से मैं पुत्रवानों की गति प्राप्त करूं। कुंती बोली, पति का प्रसन्न करना नारी का कर्तव्य है। बाल्यावस्था में पिता के घर में अतिथियों के सत्कार का काम सौंपा गया था। वहां मैंने durvasa rishi की खूब सेवा की, जिससे प्रसन्न होकर उन्होंने मुझे एक मंत्र दिया। उस मंत्र से मैं किसी भी देवता का आवाहन कर सकती हूँ जो आपके संतानहीनता से उत्पन्न शोक को दूर कर देगा। इस प्रकार मुझे संतान प्राप्त होगी और आपकी पुत्र कामना सफल हो जाएगी।
सत्यवानों में श्रेष्ठ नरेश, बताइए मैं किस देवता का आवाहन करूं? मैं आपके संतोष के लिए तैयार हूं, केवल आपकी आज्ञा की प्रतीक्षा में हूं। पांडु बोले, प्रिय, मैं धन्य हूं, तुमने मुझ पर महान अनुग्रह किया। तुम ही मेरे कुल को धारण करने वाली हो। उन महर्षि को नमस्कार है जिन्होंने तुम्हें वैसा वर दिया। अधर्म से प्रजा का पालन नहीं हो सकता, इसलिए तुम आज ही विधि पूर्वक इसके लिए प्रयत्न करो। सबसे पहले धर्म का आवाहन करो, क्योंकि वे ही संपूर्ण लोकों में धर्मात्मा है। हमारा धर्म कभी अधर्म से संयुक्त नहीं हो सकता। धर्म से उत्पन्न होने वाला पुत्र कुरुवंशियों में सबसे अधिक धर्मात्मा होगा। अतः तुम मन और इंद्रियों को संयम में रखकर धर्म देवता का आवाहन करो। अपने पति पांडु के कहने पर नारियों में श्रेष्ठ कुंती ने तथास्तु कहकर उन्हें प्रणाम किया और आज्ञा लेकर उनकी परिक्रमा की। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, जब गांधारी को गर्भ धारण किए एक वर्ष बीत गया, उस समय कुंती ने गर्भ धारण करने के लिए अच्युत स्वरूप भगवान धर्म का आवाहन किया। देवी कुंती ने बड़ी उतावली के साथ धर्म देवता के लिए पूजा के उपहार अर्पित किए और महर्षि दुर्वासा के दिए हुए मंत्र का विधिपूर्वक जप किया। तब मंत्र बल से आकृष्ट हो भगवान धर्म सूर्य के समान तेजस्वी विमान पर बैठकर उस स्थान पर आए जहां कुंती देवी जप में लगी हुई थी। धर्म ने हंसकर कहा, कुंती बोलो, तुम्हें क्या दूं? कुंती बोली, हे धर्मराज यम, आप मुझे पुत्र दीजिए। तब योग मूर्ति धारण किए हुए धर्म के साथ समागम करके कुंती ने एक ऐसा पुत्र प्राप्त किया जो समस्त प्राणियों का हित करने वाला था। जब चंद्रमा ज्येष्ठा नक्षत्र पर थे, सूर्य तुला राशि पर विराजमान थे, शुक्ल पक्ष की पूर्णा पंचमी तिथि थी और अभिजित मुहूर्त था, उस समय कुंती ने एक उत्तम पुत्र को जन्म दिया जो महान यशस्वी था। उसके जन्म लेते ही आकाशवाणी हुई, यह श्रेष्ठ पुरुष धर्मात्माओं में अग्रगण्य होगा और इस पृथ्वी पर पराक्रमी एवं सत्यवादी राजा होगा। पांडु का यह प्रथम पुत्र Yudhishthir नाम से विख्यात होगा। धर्मात्मा पुत्र को पाकर राजा पांडु ने पुनः कुंती से कहा, प्रिय, क्षत्रिय को बल से ही बड़ा कहा गया है, अतः एक ऐसे पुत्र का वरण करो जो बल में सबसे श्रेष्ठ हो। जैसे अश्वमेध यज्ञों में श्रेष्ठ है, सूर्य देव प्रकाश करने वालों में प्रधान है और ब्राह्मण मनुष्यों में श्रेष्ठ है, वैसे ही वायु देव बल में सबसे बढ़ चढ़कर हैं।
अतः अब की बार तुम पुत्र प्राप्ति के उद्देश्य से वायु देव का विधि पूर्वक आवाहन करो। वे हम लोगों के लिए जो पुत्र देंगे वह मनुष्यों में सबसे अधिक प्राण शक्ति से संपन्न और बलवान होगा। स्वामी के इस प्रकार कहने पर कुंती ने वायु देव का आवाहन किया। तब महाबली वायु मृग पर आरूढ़ होकर कुंती के पास आए और बोले, कुंती, तुम्हारे मन में जो अभिलाषा हो वह कहो, मैं तुम्हें क्या दूं? कुंती ने लज्जित होकर मुस्कुराते हुए कहा, सुरश्रेष्ठ, मुझे एक ऐसा पुत्र दीजिए जो महाबली और विशालकाय होने के साथ ही सबके घमंड को चूर करने वाला हो। वायु देव से भयंकर पराक्रमी महाबाहु Bheem का जन्म हुआ। उस महाबली पुत्र को देखकर आकाशवाणी हुई कि यह कुमार समस्त बलवानों में श्रेष्ठ है। भीमसेन के जन्म लेते ही एक अद्भुत घटना घटी। अपनी माता की गोद से गिरने पर उन्होंने अपने अंगों से एक पर्वत की चट्टान को चूर चूर कर दिया। बात यह थी कि यदुकुल नंदिनी कुंती प्रसव के दसवें दिन पुत्र को गोद में लिए सरोवर के निकट गई। स्नान कर लौटते समय एक बड़ा बाघ पर्वत की कंदरा से बाहर निकल आया। पाण्डु ने उसे धनुष से मार गिराया, किंतु कुंती भय से उछल पड़ी। इसी उतावली में भीमसेन पर्वत के शिखर पर गिर पड़े, जिससे पर्वत की चट्टान टूट गई और पाण्डु आश्चर्यचकित हो गए। चंद्रमा मघा नक्षत्र पर, बृहस्पति सिंह लग्न में और सूर्य देव आकाश के मध्य में थे। उस समय पुण्यमयी त्रयोदशी तिथि और मैत्र मुहूर्त में कुंती ने अविचल शक्ति वाले भीमसेन को जन्म दिया। उसी दिन हस्तिनापुर में दुर्योधन का भी जन्म हुआ। भीमसेन के जन्म के बाद पाण्डु ने विचार किया कि उन्हें एक और श्रेष्ठ पुत्र प्राप्त करना चाहिए। उन्होंने सुना था कि देवराज इंद्र सबसे प्रधान हैं। पाण्डु ने कठोर तपस्या करने का निश्चय किया और महर्षियों की सलाह लेकर कुंती को संवत्सर व्रत का उपदेश दिया। पाण्डु ने एक पैर पर खड़े होकर उग्र तप किया। इंद्रदेव उन पर प्रसन्न होकर आए और बोले, राजन, मैं तुम्हें ऐसा पुत्र दूंगा जो तीनों लोकों में विख्यात होगा। वह ब्राह्मणों, गौ, सुहृदों की इच्छाएं पूरी करेगा, शत्रुओं को शोक देगा और समस्त बंधु बांधवों को आनंदित करेगा। मैं तुम्हें सर्वश्रेष्ठ पुत्र प्रदान करूंगा। महात्मा इंद्र के यो कहने पर पाण्डु प्रसन्न हुए और कुंती से बोले, कल्याणी, तुम्हारे व्रत का परिणाम मंगलमय है। इंद्र हम पर संतुष्ट हैं और तुम्हें श्रेष्ठ पुत्र देना चाहते हैं। अब तुम उन्हीं का आवाहन करो।
वैशंपायन जी कहते हैं, महाराज पाण्डु के कहने पर यशस्विनी कुंती ने इंद्र का आवाहन किया। फाल्गुन मास में पूर्वा फाल्गुनी और उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्रों के संधि काल में Arjun का जन्म हुआ। उनके जन्म लेते ही आकाशवाणी हुई, कुंती भोज कुमारी, यह बालक कार्तवीर्य Arjun के समान तेजस्वी, भगवान शिव के समान पराक्रमी और देवराज इंद्र के समान अजय होकर तुम्हारे यश का विस्तार करेगा। इस प्रकार Arjun ने जन्म लेकर कुंती की प्रसन्नता को बढ़ाया। तदनंतर आकाश में फूलों की वर्षा और देव दुदुंभियों का नाद गूंज उठा। देवता Arjun की प्रशंसा करने एकत्र हुए। नाग, गरुड़, गंधर्व, अप्सराएं, प्रजापति, सप्तर्षि और अत्रि भी वहां आए। मरीचि, अंगिरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, दक्ष, गंधर्व और अप्सराएं भी आई। सभी दिव्य वस्त्र और आभूषण पहने थे। महर्षि वहां मांगलिक मंत्रों का जप करने लगे। गंधर्वों के साथ तुम्बुरु ने मधुर गीत गाना प्रारंभ किया। बड़े बड़े नेत्रों वाली अप्सराएं नृत्य करने लगी। धाता, अर्यमा, मित्र, वरुण, इंद्र, विष्णु, ये सभी पांडु नंदन Arjun का महत्व बढ़ाते हुए आकाश में खड़े थे। ग्यारह रुद्र, अश्विनी कुमार, वसु, मरुद्गण, विश्वदेव गण और साध्यगण भी वहां उपस्थित थे। सिद्ध महर्षियों ने वह महान आश्चर्य देखा और पांडवों के प्रति अधिक प्रेम और आदर का भाव प्रकट किया। तत्पश्चात पाण्डु पुत्र लोभ से आकृष्ट हो अपनी पत्नी कुंती से फिर कुछ कहना चाहते थे, किंतु कुंती ने उन्हें रोकते हुए कहा, आर्यपुत्र, आपत्ति काल में भी तीन से अधिक संतान उत्पन्न करने की आज्ञा शास्त्रों ने नहीं दी है। चौथी संतान चाहने वाली स्त्री स्वैरिणी और पांचवें पुत्र के उत्पन्न होने पर कुलटा समझी जाती है। पांडु ने कहा, प्रिय, वास्तव में धर्मशास्त्र का ऐसा ही मत है। तुम जो कुछ कहती हो वह ठीक है। Nakul और Sahadev की उत्पत्ति तथा पांडुपुत्रों का नामकरण संस्कार। वैशंपायन जी कहते हैं, जन्मेजय, जब कुंती के तीन पुत्र और धृतराष्ट्र के सौ पुत्र हो गए, तब माद्री ने पांडु से कहा, राजन, मुझे संतानहीनता का दुख है। कृपया कुंती से मेरी भी संतान उत्पन्न कराने की विनती करें। पांडु ने यह बात कुंती से कही। कुंती ने माद्री को किसी देवता का स्मरण करने के लिए कहा। माद्री ने अश्विनी कुमारों का स्मरण किया, जिससे Nakul और Sahadev का जन्म हुआ। उनका नामकरण शतशृंग निवासी ऋषियों ने किया। कुंती के ज्येष्ठ पुत्र का नाम Yudhishthir, मझले का नाम भीमसेन और तीसरे का Arjun रखा गया। माद्री के पुत्रों में से पहले का नाम Nakul और दूसरे का Sahadev रखा गया। वे सभी वीर, बलशाली और महान तेजस्वी थे।
द्वारका में वसुदेव आदि वृष्णि वंशी राजा पाण्डु के पुत्रों के जन्म का समाचार सुनकर प्रसन्न हुए। वसुदेव जी ने पुरोहित काश्यप को वन भेजा। पाण्डु ने काश्यप द्वारा अपने पुत्रों के सभी संस्कार कराए। पांडव वेदाध्ययन में पारंगत हो गए। भीमसेन गदा संचालन, Yudhishthir तोमर फेंकने, Nakul और Sahadev तलवार चलाने में निपुण हुए। Arjun धनुर्विद्या में पारंगत हुए। शुक राजा ने Arjun को अस्त्र शस्त्र दिए, जिससे Arjun अत्यंत प्रसन्न हुए। कुंती और माद्री के पुत्र दिनों दिन बढ़ते गए। जैसे जल में कमल बढ़ता है, वैसे ही कुरुवंश की वृद्धि हुई। वे सभी महान धैर्यशाली और पराक्रमी थे। राजा पाण्डु की मृत्यु और माद्री का उनके साथ चितारोहण। जन्मेजय। महान वन में पर्वत शिखर पर महाराज पाण्डु अपने पांचों पुत्रों के साथ प्रसन्नता पूर्वक निवास कर रहे थे। एक दिन Arjun का चौदहवां जन्मदिन था। उस दिन कुंती ब्राह्मणों को भोजन कराने में व्यस्त थी। इस बीच काम मोहित पाण्डु अपनी रानी माद्री के साथ वन में विचरने लगे। वन की रमणीय छटा और माद्री की सुंदरता देखकर पाण्डु के मन में काम का संचार हुआ। माद्री को एकांत में देखकर उन्होंने मृगरूप धारी मुनि से प्राप्त शाप को भूलकर उसे बलपूर्वक पकड़ लिया। माद्री उन्हें रोकने की कोशिश करती रही, परंतु पाण्डु काम के वश में थे। इस कारण वे शाप के भय को भूलकर माद्री से लिपट गए और उसी क्षण उनकी मृत्यु हो गई। माद्री ने विलाप करते हुए पाण्डु के शव से लिपटकर रोना शुरू कर दिया। इसी समय कुंती और उनके पुत्र वहां पहुंचे। माद्री ने कुंती से कहा, बहन, आप अकेले यहाँ आए, बच्चों को वहीं रहने दे। कुंती ने बच्चों को वहीं रोका और माद्री के पास पहुंचकर पाण्डु की मृत्यु पर शोक करने लगी। कुंती ने माद्री से कहा, तुम्हें पाण्डु की रक्षा करनी चाहिए थी। उन्होंने शाप की बात जानते हुए भी तुम्हारे साथ बलपूर्वक समागम कैसे किया? माद्री ने जवाब दिया, मैंने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की, परंतु वे अपने दुर्भाग्य को सत्य करना चाहते थे। इस बीच सभी ऋषि मुनि वहां पहुंचे और शोक व्यक्त किया। कुंती और माद्री दोनों ने विलाप करते हुए पाण्डु के पास समय बिताया। कुंती ने कहा, मैं इनकी ज्येष्ठ पत्नी हूँ, अतः मुझे पति के साथ दग्ध होकर वीर पत्नी का पद पाना चाहिए। माद्री ने उत्तर दिया, मैं ही अपने पति के साथ जाऊंगी, क्योंकि उन्होंने मुझसे समागम करके मृत्यु प्राप्त की है। मैं आपके पुत्रों के साथ अपने पुत्रों की भांति बर्ताव नहीं कर सकूंगी, अतः आप जीवित रहकर मेरे पुत्रों का भी पालन करें।
ऋषियों ने दोनों को समझाते हुए कहा, तुम दोनों के पुत्र अभी बालक हैं, अतः तुम्हें देह त्याग नहीं करना चाहिए। पति की मृत्यु के बाद साध्वी स्त्री ब्रह्मचर्य के पालन में लगी रहती है और अपने पति को भी उद्धार करती है। कुंती ने ऋषियों की बात मानकर जीवन धारण करने का निर्णय लिया। माद्री ने कहा, कुंती देवी, आप सभी पुत्रों के पालन पोषण में समर्थ हैं। कोई भी स्त्री आपकी बुद्धि की समानता नहीं कर सकती। आपके पास वृष्णि वंश और महाराज कुंती भोज का समर्थन भी है। मेरे पास वह शक्ति नहीं है, अतः मैं पति के साथ ही जाना चाहती हूँ। पति के संयोग सुख से मेरी तृप्ति नहीं हुई है। कृपया मुझे पतिलोक में जाने की अनुमति दें। माद्री ने कुंती को प्रणाम करके अपने दोनों जुड़वा पुत्र उन्हें सौंप दिए। उसने Yudhishthir का हाथ पकड़कर कहा, कुंती देवी ही तुम सबों की असली माता है। तुम्हारे पिता मर चुके हैं। अब Yudhishthir ही धर्मतः तुम चारों भाइयों के पिता हैं। तुम सत्य और धर्म का पालन करना। कुंती ने माद्री की बात सुनकर कहा, माद्री, तुम धन्य हो। तुम स्वर्ग लोक में पति के साथ प्रसन्न रहो। तुम्हारी सभी इच्छाएं पूरी हों। माद्री ने कहा, मेरे इस शरीर को पाण्डु के शरीर के साथ ही जला देना और मेरे पुत्रों का पालन पोषण करना। माद्री ने पाण्डु के शव के साथ चिता पर बैठकर अपने प्राण त्याग दिए। तत्पश्चात पुरोहित काश्यप ने विधि पूर्वक पाण्डु का दाह संस्कार किया। Yudhishthir और उनके भाइयों ने सभी धार्मिक कृत्य पूरे किए और पाण्डु का अंतिम संस्कार संपन्न हुआ। इस प्रकार पाण्डु की मृत्यु के बाद माद्री उनके साथ सती हो गई और कुंती ने अपने पुत्रों का पालन पोषण किया। राजा पाण्डु की मृत्यु देखकर वहां के देवताओं जैसे तेजस्वी महर्षियों ने सलाह की। उन्होंने कहा, राजा पाण्डु अपने राज्य और राष्ट्र को छोड़कर तपस्या कर रहे थे। अब वे स्वर्गलोक चले गए हैं और उनके पुत्रों और पत्नियों की जिम्मेदारी हम पर है। हम इन बच्चों, पाण्डु और माद्री की अस्थियों और महारानी कुंती को लेकर उनकी राजधानी चले। फिर सभी महर्षियों ने पांडवों को भीष्म और धृतराष्ट्र को सौंपने के लिए हस्तिनापुर चलने का निर्णय लिया। तपस्वी मुनियों ने कुंती, पांडवों और अस्थियों के साथ हस्तिनापुर की ओर प्रस्थान किया। विपत्तियों के बावजूद कुंती ने महर्षियों के योगबल के कारण मार्ग को अल्प समझा और कुरुजांगल देश के वर्धमान द्वार पर पहुंची। नगर के लोगों को महर्षियों के आगमन की सूचना मिलते ही सभी स्त्रियां, बालक, क्षत्रिय, ब्राह्मण, शूद्र और वैश्यों के समुदाय दर्शन करने के लिए बाहर निकले।
भीष्म, धृतराष्ट्र, विदुर, गांधारी और कौरवों ने महर्षियों का स्वागत किया। भीष्म ने सभी महर्षियों की यथोचित पूजा की और कुशल समाचार पूछा। महर्षियों ने कहा, महान यशस्वी राजा पाण्डु ने शतशृंग पर्वत पर तपस्या की और अपने उत्तम आचार व्यवहार से मुनियों को संतुष्ट किया। उनके पुत्र Yudhishthir धर्मराज, Bheem वायु देवता, Arjun इंद्र देवता और माद्री के पुत्र Nakul और Sahadev अश्विनी कुमारों के अंश हैं। राजा पाण्डु का देहावसान हुआ और देवी माद्री ने भी उनके साथ चिता में प्रवेश कर लिया। अब आप माद्री और पाण्डु के लिए आवश्यक श्राद्ध क्रिया करें और kunti और पांडवों को अपना कर अनुग्रह करें। इसके बाद महर्षि अंतर्धान हो गए और सभी कौरव विस्मित होकर साधु साधु कहते हुए उनकी प्रशंसा करने लगे। धृतराष्ट्र ने विदुर से कहा, राजा पाण्डु और माद्री के लिए विविध प्रकार के पशु, वस्त्र, रत्न और धन का दान करो। kunti देवी माद्री का जैसे सत्कार करना चाहें वैसी व्यवस्था करो। माद्री की अस्थियों को अच्छे से ढक दो ताकि वायु और सूर्य भी उन्हें न देख सकें। विदुर ने तथास्तु कहकर भीष्म जी के साथ पाण्डु का अंतिम संस्कार किया। पुरोहितों ने घृत और सुगंधी के साथ प्रज्वलित अग्नि लेकर नगर से बाहर पाण्डु का दाह संस्कार किया। वसंत ऋतु में सुंदर पुष्पों और वस्त्रों से सजाई गई शिबिका में पाण्डु और माद्री की अस्थियों को रखकर वे सब लोग वहां पहुंचे। शिबिका के ऊपर श्वेत छत्र तना हुआ था और चंवर डुलाए जा रहे थे। विविध बाजों की ध्वनि के साथ लोग पाण्डु की शिबिका को ले चले। पुरोहित सफेद वस्त्र धारण कर अग्निहोत्र की अग्नि में आहुति दे रहे थे। सहस्रों ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र शोक से संतप्त होकर रोते हुए शिबिका के पीछे चल रहे थे। वन के रमणीय प्रदेश में गंगा के तट पर पाण्डु और माद्री की अस्थियों को रखकर सभी ने उनके लिए सुगंधित चंदन और अन्य पदार्थों से पूजा की। फिर Yudhishthir ने विधि पूर्वक उनके दाह संस्कार की क्रिया संपन्न की। इस दौरान माता कौशल्या, अंबालिका, हाँ पुत्र कहकर मूर्छित हो गई। kunti के आर्तनाद से सभी प्राणी करुण क्रंदन करने लगे। भीष्म, विदुर और कौरव भी अत्यंत दुख में डूबे रहे। तत्पश्चात सभी ने पाण्डु के लिए जलांजलि दी। पांडव और अन्य सभी भाई बंधु रोते रहे। जलांजलि देकर सभी ने शोकाकुल पांडवों को समझाया और शोक से रोकने का प्रयास किया।
बारह रात्रियों तक पांडव और अन्य नागरिक भूमि पर सोए। हस्तिनापुर नगर पांडवों के साथ दुख में डूबा रहा और सभी अस्वस्थ चित्त हो गए। आपसे अनुरोध है कि प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की घंटी को भी दबाना ना भूलें। कहानी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करें, जिससे ज्यादा से ज्यादा लोग इसका आनंद ले सके। धन्यवाद।